Hello friends, this is Bharti and welcome to TET and ctet cracker channel. इस वीडियो में हम लोग समझेंगे गत्यात्मक विकास क्या होता है और गत्यात्मक विकास का अधिगम से क्या संबंध है, किस तरह का संबंध है, आखिर क्यों एक शिक्षक को इसका, इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए, इससे क्या एक शिक्षक को बच्चों को गाइड करने में किस तरह का, किस तरह का एक उनके पास आइडिया मिलता है, किस तरह का सहायता होता है। तो चलिए ये वीडियो में हम सब कुछ जानते हैं और बहुत ही डीपली से समझते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि हम सीटेट 2021 एग्ज़ाम के लिए एक सीरीज़ स्टार्ट किया है, वो हमारा CDP का है और इसमें हम टॉपिक वाइज डिस्कशन करते हैं और उसके बाद टॉपिक के एंड में क्वेश्चन का भी डिस्कशन करते हैं। तो आप हमारे वीडियो से फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पे जुड़ सकते हैं और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। मनोगत्यात्मक विकास को इंग्लिश में motor development कहा जाता है। ठीक है, motor development. अब motor development क्या होता है, सबसे पहले हम समझेंगे कि motor development मतलब हमारा जो एक्टिविटी होता है, डूइंग बाय लर्निंग का जो कॉन्सेप्ट है इसी से रिलेट किया हुआ है, इसी से जो कॉन्सेप्ट है इसी से रिलेटेड है। क्योंकि बच्चा जब तक खुद से एक्टिविटी करता है तब उसका जो है आत्मविश्वास जगता है, उसका motor development होता है। ठीक है, खुद से जब कोई हम काम करते हैं तब उसमें हमारे मसल्स, फिंगर्स का जो कोऑर्डिनेट होता है वो, उसका जो कॉम्बिनेशन होता है वो शामिल होता है और वो सारे चीज़ करने के बाद हमारे अंदर आत्मविश्वास डेवलप होता है। तो motor development के अंदर जो है क्रिया से रिलेशन है, क्रियात्मक जो एक्टिविटी होता है उससे रिलेशन है। अब हम समझते हैं motor development को ही क्रियात्मक विकास कहा जाता है। कभी-कभी आपका पेपर में ये भी देखना, देखने को मिल सकता है कि क्रियात्मक विकास क्या होता है, या तो फिर इसके स्थान पर रहेगा मनोगत्यात्मक विकास क्या है। ठीक है, तो दोनों में आप कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों एक ही चीज़ है। तो क्रियात्मक विकास, इसे motor development या मनोगत्यात्मक विकास भी कहते हैं। इसका, इसका अर्थ हम जान लेते हैं कि इसका अर्थ क्या होता है। क्रियात्मक विकास का अर्थ व्यक्ति की क्रियात्मक शक्तियों, क्षमताओं, योग्यताओं का विकास है। क्रियात्मक विकास का मतलब क्या है? जो व्यक्ति के अंदर उसके शक्तियों, क्षमताओं और योग्यताओं का जो विकास होता है उसी की अवधारणा है। ठीक है, उसी को हम क्रियात्मक विकास कहते हैं। तो एक अब बात आती है कि जब नवजात शिशु होता है तो क्या उसके अंदर शक्तियाँ, क्षमता क्षमता और योग्यता क्रिया करने के लिए होता है? तो नहीं। एक नवजात शिशु ऐसे कार्य करने में अक्षम होता है। शारीरिक वृद्धि विकास के साथ साथ आयु उम्र बढ़ने के साथ उसमें इस तरह की योग्यताएँ का भी विकास होने लगता है। That means जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है उसी तरह से उसके आयु के अनुसार उसका Motor development होता है। क्रियात्मक विकास बालक के शारीरिक विकास और स्वस्थ रहने और स्वावलंबी होने एवं उचित मानसिक विकास में सहायता करता है। जो Motor development है वो शारीरिक विकास को स्वस्थ रखने में, स्वावलंबी बनाने में और उचित मानसिक विकास करने में हेल्प करता है। ये किस तरह से करता है? तो देखिए, आप बच्चों को बुक में कोई भी चीज़ पढ़ा दीजिए और जब उसको एक्टिविटी के थ्रू उसको जब समझाते हैं तो वो क्या होता है, ज़्यादा समझता है। उसका जो नॉलेज होता है वो लॉन्ग टाइम तक रहता है और रियल होता है और उसको उस कार्य करने में आत्मविश्वास जगता है। वो उससे और भी हार्ड कार्य कर सकता है क्योंकि उसके अंदर वो कार्य करके उसके आत्मविश्वास जागृत हुआ। वो अब सोचने लगता है कि जब मैं ये काम कर लिया हूँ तो आगे का काम भी मैं कर लूँगा। तो इस तरह से वो अपना भी काम करने में उसका हेल्प लेता है। उसका जो पूर्व ज्ञान होता है उससे रिलेट करके कोई न्यू कंडीशन में जब न्यू सिचुएशन उसके सामने आता है तो वो रिलेट करके उसका जो प्रॉब्लम होता है उसका सॉल्यूशन वो ढूंढ लेता है। इसलिए डूइंग बाय लर्निंग का जो पॉइंट है इसको बहुत ज़्यादा आगे बढ़ाया गया है, इसको बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है। एनसीईआरटी का कहना है कि बच्चे को हम जितना डूइंग बाय लर्निंग के तरह के थ्रू हम सिखाएंगे उतना ही उसका जो नॉलेज होगा वो रियल होगा, स्ट्रांग होगा, लॉन्ग टाइम तक रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट हमारा है, इसके कारण क्रियात्मक विकास के कारण बालक को आत्मविश्वास अर्जित करने में भी सहायता मिलती है। पर्याप्त क्रियात्मक विकास के अभाव में बालक में विभिन्न प्रकार के कौशलों का विकास में बाधा होती है, पहुंचती है। अगर आप बच्चे से खुद एक्टिविटी नहीं करवाएंगे तो अदर विकास जो है उस विकास में भी उसका बाधा होता है, रुकावट होता है, क्योंकि उसका कोरिलेशन नहीं बन पाता है, उसका कोऑर्डिनेट नहीं बन पाता है, वो उससे रिलेट नहीं कर पाता है और उसको करने में उसे हिचक महसूस होती है। इसलिए बच्चे को एक्टिविटी के थ्रू ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों का नॉलेज देना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है, अब हम समझेंगे कि जो मनोगत्यात्मक विकास है इसका अधिगम से किस तरह का संबंध है। तो इसे ज्ञान के आधार पर ही बालक के विभिन्न कौशलों का विकास करने में सहायक होता है। जो मनोगत्यात्मक विकास है इसको ज्ञान के आधार पर ही बालक के विभिन्न कौशलों, कई तरह के कौशल होते हैं, उसका विकास कराने में क्या होता है, सहायक होता है। क्रियात्मक विकास के ज्ञान से शिक्षकों का यही को यही पता यह पता चलता है कि किस आयु विशेष में या अवस्था में बालक किस प्रकार के कौशलों की योग्यता अर्जित करने का इच्छा उसके अंदर होती है। कहने का मतलब यह है कि अगर एक शिक्षक को मनोगत्यात्मक विकास के बारे में जानकारी है तो शिक्षक जो है वो पता कर पाते हैं कि जो ये बच्चा है इसकी आयु इतना है और इस आयु में उसको किस तरह की कौशलों की योग्यता का करने में, किस तरह का एक्टिविटी करने में ज़्यादा इंटरेस्ट लेगा, तो उसी तरह का एक्टिविटी के थ्रू उस बालक का जो ज्ञान है उसको वो इंक्रीज कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से क्लियर हो गया है कि motor development का रिलेशन किस तरह से लर्निंग से है। तो इसलिए है क्योंकि जब तक ये शिक्षक नहीं जान पाएंगे कि motor development जो है बच्चों को क्यों करवाना चाहिए, किस आयु में किस एक्टिविटी को शामिल करना चाहिए, तब तक वो बच्चा जो है सही से चीज़ों को नहीं सीख पाएगा, उसको आत्मसात नहीं कर पाएगा। ठीक है, और यहाँ जो है दोनों को फ़ायदा होता है, शिक्षक को भी कोई चीज़ समझाने में शिक्षक को बहुत ज़्यादा हेल्प होता है, क्योंकि शिक्षक को पता है कि इस आयु में बच्चे जो है ये चीज़ में इंटरेस्ट ले रहा तो उसी के थ्रू उसको सिखाया जाएगा। जब जो चीज़ बच्चा इंटरेस्ट ले रहा उसी के थ्रू जब हम उसको हम सिखाते हैं तो वो जल्दी और कम समय में बहुत ज़्यादा सीख लेता है। तो यहाँ टीचर और स्टूडेंट दोनों को फ़ायदा हो रहा है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट हमारा है, जिन बालकों में क्रियात्मक विकास सामान्य से कम होता है इसके समायोजन एवं विकास हेतु विशेष कार्य करने की आवश्यकता होती है। कहा जा रहा है कि जिन बालकों में क्रियात्मक विकास सामान्य से कम होती है, एवरेज से भी कम होती है, वो बहुत कम कर पाता है, तो उसके समायोजन में विकास हेतु विशेष कार्य करने की आवश्यकता होती है, विशेष उस पर ध्यान देना होता है, क्योंकि वो जो है सामान्य से भी कम है, लोएस्ट है, तो उस पर हमें विशेष ध्यान देना चाहिए ताकि उसको भी हम सामान्य तक पहुंचा सकें और सभी बच्चों के साथ उसका विकास हो सके। ठीक है, इस तरह से हम समझ सकते हैं कि मनोगत्यात्मक विकास जो है अधिगम से इस प्रकार का संबंध है। और मनोगत्यात्मक विकास एक शिक्षक को अच्छी तरह से जानकारी होना चाहिए। इस तरह से आज हमारा CDP पार्ट का जो फर्स्ट यूनिट है वो टॉपिक आज ख़त्म हो गया। अब कल हम लोग इसका क्वेश्चन को देखेंगे। प्रीवियस ईयर में बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं, उस क्वेश्चन को देखेंगे, कुछ न्यू क्वेश्चन को देखेंगे जिस क्वेश्चन को बहुत ज़्यादा आने की संभावना है नेक्स्ट एग्जाम में। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कर कर आप ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you guys, thank you for watching this video.